दोस्तो सीमा हैदर और सचिन को आज के वक्त में दुनिया जानती है सीमा हैदर जिस तरीके से चार बच्चों को लेकर अपने पती को छोड़ कर भारत आ गई सचिन के लिए क्या वो यहाँ पर आकर इस चीच को एक ट्रेंड बनाना चाती थी जी हाँ उनके आने के बाद अंजू जो की राजस्तान की रहने वाली थी और वो पाकिस्तान चली गई और वहाँ पर जाकर फातिमा बन गई उन्होंने हिंदू धरम को छोड़ दिया और उसके बाद इसलाम को कबूल कर लिया अब ऐसा ही एक नया केस सामने आया है राजस्तान के डुंगर बुरका जहाँ पर दीपीका नाम की एक महिला एक मुस्लिम लड़के के साथ कोवैद भाग गई और जब उनके बुरके की साथ फोटो सोशल मीडिया पे वाइरल हुई तो उनके पती के पैरों के नीचे जमीन खिसक गई वैसे आपकी जानकारी के लिए बताते कि दीपीका राजस्तान की रहने वाली है और इनके पती मुंबई में नौकरी करते थे दीपीका के दो बच्चे हैं एक 11 साल की लड़की है और दूसरा 7 साल का बेटा है इन दोनों को छोड़कर दीपीका अपने प्रेमी इर्फान के साथ कुवैट चली गई और वहाँ पर जाने के बाद वो सोशल मीडिया पर एक फोटो डालती है जिसको देखने के बाद उनके परिवार और उनके गाओं वाले लोग दंग रह जाते हैं आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया उनके पती का बोलना है कि वो मुंबई में रहते थे और दीपीका के अकसर तब्यद खराब रहती थी जिसके लिए वो अकसर गुजरात आती जाती रहती थी लेकिन उनके पती ये नहीं जानते थे कि गुजरात के हिम्मत पूर के रहने वाले इर्फान के साथ उनका कुछ चक्कर चल रहा है दीपीका के पती का बोलना है कि उनकी एक 13 साल की बच्ची है और एक 8 साल का बेटा है दीपीका के पती बताते हैं कि वो अक्सर गुजराज जाया करती थी और 12 जुलाई को उन्होंने वटसप कॉल करके मिरे को बोला था कि मैं हॉस्पिटल में एडमेट हूँ लेकिन जब वो 15 जुलाई को घर वापस नहीं आई तो उनके पती ने पुलिस टेशन में एक रिपोर कर कुवैत आ गई हूँ और जब उन्होंने शोशल मीडिया पर बुर्के के साथ फोटो डाली जिसको देखने के बाद उनके पती बहुत जादा है और ये खबर उनके पुरे गाउं में फैल चुकी थी कि टीपीका अपने बच्चे और पती को छोड़के इर्फान के साथ क बैद चली गई है उनका बोलना है कि इर्फान ने उनकी बीवी का ब्रेन वाश किया है और उनको धरम परिवर्तन करवाया है पुलिस ने इर्फान के खिलाब मुकदमा भी दर्ज कर लिया है दीपीका के पती का बोलना है कि पुलिस को दीपीका और इर्फान पे कड़ी कार जिनको छोड़ कर दीपी का कुवैट चली गई हैं। आपका इसके बारे में क्या बोलना है प्लीज कमेंट शेक्षन बताओ और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और ये वीडियो सब के साथ शेर करें ताकि आपके आसपोडोस की महिलाएं भी इस कदम को उठाने से पहले दस बार सोचें क्योंकि उनका उठाया हु अच्छोड़ गलाइक का उनका बार सोचें की यूट लाइक बढूत की लगका हुआएं पर शेली पुड़कर उनका जजब का बार सकत्राव करें पहले हुआ हुआएं यूआ जो झाट जो नहाँ है उनका आसब धर जूबाल भीडियों यूभर जो जो रिएगी पहँः